हेलो दोस्तो नमस्कार आज मैं आपके लिए NDA पेपर 2 यर 2023 का एक कोशन लेके आया हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं इस कोशन में पूछा गया है तो हम इन चारों में से बताना है कि इन पॉइंट कैसे लाए करते हैं तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पॉज करिए और इपर खुद सॉल्व करने की कोशिस कीजिए उवीद है आपने ट्राय करा होगा और आईए अब देखते हैं सॉल्यूशन इसका इसमें इन ओने हमें चार पॉइंट दे रखे हैं जो ए पॉइंट है उस से कोणिट से माइनस ए कॉमा माइनस बी बी पॉइंट कोणिट से जीरो कॉमा जीरो C pointer coordinates है A, B और D pointer coordinate है A square, AB तो अगर मुझे points ही collinearity चेक करनी है अगर 3 points माल लीजे A, B और C collinear है तो इनमें 1 point common होगा और AB का slope BC के slope के बराबर होगा तो देखते हैं और slope का क्या formula होता है M is equal to Y2 minus Y1 upon X2 minus X1 अब हम लोग क्या करेंगे M, AB निकालते हैं M, AB के लिए इन दों coordinates को मैं use करूँगा ठीक है तो Y2 कितना है मेरा 0 minus minus B upon 0 minus minus A तो यह कितना जाएगा B upon A और फिर M, B, C M, B, C के लिए मैं किनको यूज करूँगा M, B, C के लिए मैं इनको यूज करूँगा उसमें ही करूँगा B minus 0 upon A minus 0 is equal to B upon A तो मुझे इसे क्या पता चला कि मेरे इन दों कि स्लोब बराबर है और A, B, C को लिनियर है तो मुझे अब क्या पतना पतनेगा M, B, C और M, C, D अब देखते हैं M, B, C हमने अल्रेड़ी निकाल रखा है अब मैं निकालता हूँ M, C, D M, C, D के लिए मैं ये दोनों को यूज करूँगा ओके तो M, C, D is equal to A, B minus B upon A square minus A तो B common ले लेंगे A minus 1 और A common ले लेंगे A minus 1 तो ये कड़ गया तो मेरा फिर से क्या आगया B और A तो देखें मेरा फिर से A भी आगया यानिकि M, B, C is equal to M, C, D तो मैं क्या कह सकता हूँ कि A, B, C, R A, B, C, and D या या मेरी ये चार पॉइंट्स है A, B, C, D तो इसका सही option D है दोस्तों हम लोग पूरी test series पूरी series कर रहे हैं जिसमें हम previous year and day question solves कर रहे हैं उमीद है आपको ये सवाल समझ में आया होगा ऐसी और सवालों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए Thank you, have a nice day.